जी welcome है आप सभी का एक बार फिर आपके अपने यूट्यूब चैनल Ahamad Technology पे। आज है 29 जून, यानी आज ईद का दिन है, आज ईद है, तो हमारी तरफ से आप सभी को और आपके परिवार को ईद की मुबारकबाद। बात करते हैं इस वीडियो में ONLINE EXAM जो आपका o level का होने वाला है जुलाई 2023 में। बहुत से बच्चों का डाउट ये भी है कि एग्ज़ाम पोस्टपोन हो गया है, लेकिन इसके रिगार्डिंग अभी NIELIT का कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है, तो इसलिए हम अभी नहीं कह सकते प्रॉपर कि आपके एग्ज़ाम पोस्टपोन हुए हैं या नहीं हुए हैं। लेकिन अगर पोस्टपोन आपके एग्ज़ाम होंगे तो उसका एक ही कारण होगा। कारण ये है कि आपके NIELIT के पास ONLINE EXAM कराने के लिए इतने सेंटर अवेलेबल नहीं है कि आपके ONLINE EXAM कंडक्ट कराए जा सकें, आपके एग्ज़ाम लिए जा सकें। बच्चे बहुत हैं लेकिन NIELIT के पास इतने सिस्टम नहीं है, इतने सेंटर नहीं हैं कि वो आपके एग्ज़ाम ले सके। और अगर सेंटर हैं भी तो वो थोड़े दूर दूर डिस्ट्रिक्ट में हो जाते हैं, तो जो बच्चे अपने ज़िले के हैं वो दूसरे ज़िले ज़िले में पेपर देने जाएंगे तो उनको बहुत सी प्रॉब्लमों का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए NIELIT चाहता है कि आपके ज़िले में ही आपके एग्ज़ाम करवाए जाएँ, और इसीलिए इस बार आपसे पहले भी आपका जो सेंटर है वो आपकी मर्ज़ी से चॉइस करवाया गया था। बात करेंगे कि NIELIT इस बार आपके एग्ज़ाम ऑनलाइन क्यों करवा रहा है, क्योंकि आप जानते हैं 2015-16 से आपके o level ke exam ऑफलाइन होते आ रहे हैं। जब से o level शुरू हुआ है जब से आपके एग्ज़ाम ऑफलाइन ही होते आ रहे हैं। तो इसका क्या रीज़न है, क्या कारण है कि आपके एग्ज़ाम जो है अब ऑनलाइन होने वाले हैं इस बार। इसके दो कारण मुझे लगते हैं। इसका एक कारण तो ये है दोस्तों कि यूपी में, खासकर यूपी में o level का एग्ज़ाम लीक हो जाता है, जिसको आप कह सकते हैं कि चीटिंग वगैरह इसमें होती है, पेपर लीक हो जाता है o level का। जुलाई 21 में भी आपका पेपर लीक हुआ था o level का। जो यूपी के बच्चे थे, खासकर यूपी में ही वो पोस्टपोन हुआ था, यानी वो कैंसिल हुआ था। उसके बाद दोबारा आपके एग्ज़ाम हुए थे। जो और डिस्ट्रिक्ट में से दिल्ली हो गया और भी हैं बहुत सारे जहाँ पे आपके एग्ज़ाम एक साथ ही होते हैं o level ke exam ऑल इंडिया में, तो वहाँ पे आपका एग्ज़ाम दोबारा नहीं हुआ था। केवल यूपी में ही आपका एग्ज़ाम दोबारा करवाया था NIELIT ने। क्यों? उसका यही कारण था कि एग्ज़ाम लीक लीक होने की खबर आई थी, तो पूरी यूपी के एग्ज़ाम आपके पोस्टपोन हुए थे, मतलब कैंसिल हो चुके थे। तो यही सबसे बड़ा कारण है कि NIELIT को इन सब का सामना पड़ता सामना करना पड़ता है, इन सब प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। इसलिए ऑनलाइन सबसे बेहतर है, इन चीटिंग से बचने के लिए, पेपर लीक से बचने के लिए ऑनलाइन सबसे बेहतर तरीका है, जिस तरीके से NIELIT को इस समस्या का सामना इस बार नहीं करना पड़ेगा। दूसरा कारण, आपकी ओ एम आर सीट छपती हैं, आप जानते हैं क्वेश्चन पेपर छपते हैं, बहुत खर्चा उसमें लग जाता होगा NIELIT का, क्योंकि क्वेश्चन पेपर आप जानते हैं कम से कम 20-25 पेज का एक क्वेश्चन पेपर होता है, 100 एम सी क्यू आते हैं उसमें, तो बहुत सारे पेज होते हैं। फिर आपकी ओ एम आर सीट है, उसका सारा प्रबंधन, उसका मैनेजमेंट करवाना, सीट वहाँ पर भेजना, सब कुछ बहुत टाइम इसमें लग जाता है और बहुत खर्च भी इसमें आता है। और जब पेपर लीक हो जाता है तो फिर से आपकी दोबारा कॉपी छपती है, फिर से पेपर छपते हैं, फिर से ओ एम आर सीट छपती हैं, तो इसमें बहुत खर्चा NIELIT का होता है। इसी से बचने के लिए NIELIT इस बार आपके ONLINE EXAM कंडक्ट करवाने वाला है, जो आपके एग्ज़ाम कंप्यूटर पे होंगे। ONLINE EXAM आप सभी जानते हैं किस तरीके से होते हैं। वहाँ पे आपको कोई सीट वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, केवल आपको कंप्यूटर पे बैठ के ही अपना क्वेश्चन पेपर जो है उस पर लैपटॉप पे आएगा, कंप्यूटर पे उसको आपको सोल्व करना होगा। तो यही कारण है NIELIT के पास कि आपके जो एग्ज़ाम लीक हो जाते हैं, खर्च बहुत आता है इसमें, इसी से बचने के लिए आपके एग्ज़ाम ऑनलाइन इस बार करवाए जा रहे हैं। बात रही आपकी ONLINE EXAM जो होने वाले, मतलब पोस्टपोन की, एग्ज़ाम जो पोस्टपोन बता रहे हो आप, पोस्टपोन की अभी कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं है। जब भी ऑफिशियल अपडेट आएगी, NIELIT को कॉल भी किया है हमने, लेकिन अभी कॉल लग नहीं रही है। शायद आज छुट्टी हो क्योंकि आज ईद है, तो हो सकता है छुट्टी हो, लेकिन कॉल मिल भी रही है तो लेकिन कॉल उठा नहीं रहा है कोई। तो ये है, वरना मैं आपके लिए अभी वीडियो बनाता कि आपको सुनवाता कि उन्होंने क्या कहा है। ठीक है, जैसे ही कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन मेरे पास आता है, कोई अपडेट आती है, तुरंत मैं आपको अपडेट करूँगा, आपको सूचित करूँगा। उसके लिए आप थोड़ा वेट करिए। ठीक है, जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब आप सभी कर लीजिए दोस्तों, ताकि वीडियो जब भी अपलोड होगी आपके पास उसका नोटिफिकेशन पहुंच सके। ठीक है, और कोई आपका डाउट हो o level को लेके, किसी भी कोर्स को लेके जो NIELIT के हैं, वो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, उसका रिप्लाई आपको वहाँ पर ज़रूर मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।